आज मैं आप लोगों के साथ एकदम फूली फूली खस्ता pyaz ki kachori ki recipe share कर रही हूँ और इसकी सबसे ज़्यादा ख़ास बात है ना कि इसे मैंने बिना मैदा के बनाया है। बहुत ज़्यादा क्रिस्प बनेगी, मतलब कोई भी खा करके या देख करके नहीं बता सकता कि बिना मैदा की है। साथ ही आलू की एक बहुत ही अच्छी चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी जो कि इसके साथ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है एकदम स्ट्रीट स्टाइल खाने में। Hey everyone, welcome to my Sunday special cooking vlog. तो आज मैं प्याज की खस्ता कचौरी बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने क्या किया ना, एक सबसे बड़े परात में मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, जिसे कि हम रोटियाँ वगैरह बनाते हैं, ये वही गेहूँ का आटा है। साथ ही मैंने डाला इसमें वन बाय फोर कप सूजी। तो सूजी बारीक मोटी कैसी भी ले सकते हैं, लेकिन वन बाय फोर कप आपको डालना ज़रूरी है। इसी से जो कचौरी है ना एकदम खस्ता बनेगी। साथ ही डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच के अराउंड मतलब अजवाइन, जिससे कि कचौरियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी खाने में। तो एक चम्मच डाला है मैंने हाथों से क्रश करके। साथ ही डाल रही हूँ उसमें तीन टेबल स्पून तेल। तो जो खाने वाला चम्मच होता है ना, उसे आप चार चम्मच डाल दें, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। मतलब दो कप हमने आटा डाला था, वन बाय फोर कप सूजी, इसके लिए तीन चम्मच तेल एकदम काफ़ी रहेगा। अगर आपको लगे, अगर आप अच्छे से मतलब इसे मिक्स करें, यहाँ पर एकदम अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए और ये थोड़ी थोड़ी बाइंडिंग सी भी होनी चाहिए इसमें। देखिए बिल्कुल इसी तरह से थोड़ी ही बाइंडिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा नहीं। मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ आपको, देखिए इस तरह से। इसी से है जो कचौरी है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनेगी। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी ना डालें। और इसका जो आटा है ना आपको बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगाना है। ऐसा मत सोचिएगा कि कचौरी का आटा है तो आपको एकदम हार्ड लगाना है, एकदम भी नहीं लगाना है, एकदम मीडियम आपको आटा लगाना है। जैसे कि हम पराठे बनाते हैं वैसे ही, मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। बहुत ज़्यादा हार्ड रख देंगे ना तो कचौरियाँ ना फट जाएगी, तो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रखना है। देखिए बिल्कुल इसी तरह से मैंने एक कप पानी लिया था और यहाँ पर ना एक चम्मच के करीब पानी बच गया, मतलब आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा मैंने कितना पानी इसमें यूज़ किया है। अब क्या करेंगे, इसे गीले कपड़े से ढक करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए, ताकि जो सूजी है ना फूल जाए। अब बनाते हैं यहाँ पर प्याज की स्टफिंग, जो कि बहुत ज़्यादा चटपटी और बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो सबसे पहले यहाँ पर एक मसाला बनाएंगे और इस मसाले को हम चटनी में भी और स्टफिंग में भी दोनों में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर धनिया डाल दिया एक टेबल स्पून के करीब, वन टीस्पून के करीब जीरा, वन टीस्पून के करीब सौंफ, सात से आठ काली मिर्च, तीन हरी इलायची डाली है और यहाँ पर मैं छोटी वाली मिर्च छः से सात डाल रही हूँ। अगर आप बड़ी वाली मिर्च यूज करें, जो नॉर्मल वाली मिर्च होती है, तो आप तीन से चार डालिएगा।
सारी चीज़ों को यहाँ पर लो फ्लेम पे आपको हल्का सा भून लेना है, लगातार चलाते रहिएगा, नहीं तो जो मसाले हैं ना यहाँ जल जाएंगे। मैंने यहाँ पर इसे अभी मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर दिया, तब तक ये थोड़ी ठंडा होगी। तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर बेसन भूनेंगे। तो मैंने यहाँ पर चार चम्मच बेसन लिया है, जो खाने वाला चम्मच होता है ना उसी से। ऐसे लो फ्लेम पे ना आपको पाँच से सात मिनट तक के लिए भूनना है, जब तक कि बेसन में एक अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। जैसे जैसे आप इसे भूनेंगे लो फ्लेम में, इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। तब आप क्या करें कि बेसन को यहाँ पर निकाल ले दूसरे बर्तन में। जो मसाले थे ना वो भी यहाँ पर ठंडे हो गए हैं, तो मैं इसे ग्राइंड कर लूँगी। इसे ना आपको एकदम दरदरा पीसना है, एकदम फाइन पाउडर मत बनाइएगा, दरदरा पीसिएगा। इससे ना जो स्टफिंग है ना उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब प्याज की कचौरी बना रहे हैं तो प्याज तो डालना है, तो मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं। पहले मैंने तीन लिए थे, फिर मैंने काटा तो मुझे काफ़ी ज़्यादा लगे, तो मैंने दो ही प्याज यहाँ पर यूज़ किए हैं। अच्छे से मैंने यहाँ पर प्याज को बारीक बारीक काटा है। अपना हाथों से काट करके ही प्याज को यूज़ करें, चॉपर वगैरह हम ना डालें, नहीं तो प्याज से बहुत ज़्यादा पानी मतलब आने लगेगा, तो स्टफिंग हमारी बहुत ज़्यादा गीली हो जाएगी। दो हरी मिर्च लिया, उसे भी बारीक काटा, थोड़ा सा अदरक और दो से तीन मैंने लहसुन लिए थे, उसे भी मैंने बारीक बारीक काट दिया है अच्छे से। सेम पैन मैंने यहाँ पर चढ़ाई है, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब तेल। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी कलौंजी, जिसे कि हम लोग मंगरेला बोलते हैं। उसके बाद डालेंगे हींग। हींग की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। उसके बाद अदरक लहसुन डाल देंगे और इसे ना अच्छे से लो फ्लेम पे पका लेंगे जब तक कि थोड़ी सी क्रिस्प ना हो जाए। उसके बाद जो हमने मसाला बनाया था ना दरदरा वाला, वो डाल देंगे दो चम्मच के करीब। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मसाले को डालने के बाद भी इसे दो तीन मिनट तक के लिए लो फ्लेम पे भूनें। उसके बाद आप इसमें प्याज को डालें और साथ ही जो मिर्च काटी थी ना वो इसमें डालें। मिर्च बाद में ऐड कीजिएगा तो जलेंगी नहीं और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। सारी चीज़ों को यहाँ पर लो फ्लेम पे ही आपको भूनना है। जब यहाँ पर प्याज हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, प्याज में जो उसका क्रंचीपन है ना वो रहना चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी, साथ ही डाला है मैंने कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब आमचूर, थोड़ा सा डाला है चीनी और यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। इससे ज़्यादा मैं इसमें कोई भी मसाला वगैरह यूज़ नहीं कर रही हूँ। वापस से इसे एक बार भून लेना है अच्छे से यहाँ पर मसालों को। उसके बाद क्या करेंगे, बेसन था ना जिसे हमने भूना था वो इसमें अभी आधा ऐड करेंगे। अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लें यहाँ पर बेसन को।
उसके बाद आप यहाँ पर बाकी का बेसन ऐड करते हैं। अब जो कचौरियाँ एकदम फूली फूली बनेगी तो यहाँ पर आप डालें एक चुटकी के मतलब एक चुटकी जैसा बेकिंग सोडा जो हम खाते हैं ना वही सोडा। साथ ही बारीक कटा हरा धनिया डालें और यहाँ पर सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए भूनें। एकदम अच्छे से जो स्टफिंग है ना अच्छी सी एकदम भुरभुरी सी हो जाएगी। यहाँ पर बेकिंग सोडा डालेंगे ना तो जो कचौरियाँ एकदम फूली फूली बनेगी, एकदम सीक्रेट चीज़ है, आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा।
अब बनाते हैं ये आलू वाली चटनी जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर इमली लिया, इसे कि मैंने भिगा लिया था गर्म पानी में। उसमें डाला है मैंने गुड़ टेस्ट के अकॉर्डिंग, बहुत ज़्यादा गुड़ मत डालिएगा क्योंकि ये आलू की चटनी है ना खट्टी मीठी अच्छी लगती है खाने में। और यहाँ पर गुड़ और इमली को अच्छे से मैंने पीस करके इसका पेस्ट बना लिया है। इस तरह से आप चटनी बनाएंगे ना बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत कम वेस्टेज निकलती है। और सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से छान लेंगे। आपको लगे तो आप यहाँ पर पानी भी ऐड कीजिएगा क्योंकि जो इमली के रेसे वगैरह होते हैं ना वो निकल जाएंगे। अब इसी में क्या करेंगे, हम चार से पाँच आलू डाल देंगे हाथ से चूर करके। मतलब मैंने छोटे वाले आलू लिए थे तो मैंने चार से पाँच ऐड किए, आप अगर मीडियम साइज़ के लिए तो दो ऐड कीजिएगा। उसका जो मसाला बनाया था ना पहले वो डाल देंगे एक चम्मच, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा सादा नमक, थोड़ा सा काला नमक, साथ ही चाट मसाला डाला, दो मिर्च मैंने लच्छे में काट के डाले हैं और साथ ही बारीक कटा हरा धनिया। सारी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। ये आलू की चटनी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में। आप किसी भी मतलब कचौड़ी समोसे के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा यम्मी लगती है। थोड़ा सा मैंने इसमें पानी भी ऐड किया था। अब जो स्टफिंग है ना वो भी यहाँ पर ठंडी हो गई है, तो मैं क्या करूँगी ना इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लूँगी। वैसे मैंने इसके चौदह बॉल्स बनाए थे, मतलब चौदह ही कचौड़ी बनी थी। और जो आटा था ना वो अठा मतलब अठारह नहीं, हाँ सत्रह के अराउंड बना था, जो कि बाद में दो तीन बच गया था तो मैंने उसके नमक फारे बना दिए थे। अब मैंने इधर तेल भी गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है क्योंकि तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए कचौड़ी में। आटा भी यहाँ पर थोड़ा सा फूल गया है, तो क्या करेंगे ना कि हम इसे वापस से गूँथ लेंगे एक दो मिनट तक के लिए और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ देंगे। आप देख सकते हैं आटा हमारा बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, आप बिल्कुल से ध्यान दें कचौड़ी के आटे में जो आटा है ना बिल्कुल भी हार्ड नहीं हो, नहीं तो जो कचौड़ियाँ हैं ना वो फटने लगेगी तेल में। छोटी छोटी लोइयाँ मैंने यहाँ पर तोड़ ली है और सारे को मैं यहाँ पर गोल गोल पेड़ी बना लूँगी। उसके बाद आप क्या करें, इसमें स्टफिंग करें तो पहले ना आप बीच में मोटा ही रखें और साइड से आप इसे पतला करते जाएं। इस तरह से कचौड़ी बनाइएगा, बहुत ही अच्छे से बनेगी और बहुत ही अच्छी लगेगी खाने में और देखने में भी। तो देखिए बीच में मैंने मोटा रखा है और साइड साइड पतला किया है। एक बॉल रखेंगे और चारों साइड से आटा उठाते जाएंगे और इसे सील कर देंगे। अब आप वापस इसे थोड़ा बीच में दबा करके इसे चपटा कर दें यहाँ पर इसी तरह से, और साइड साइड को थोड़ा सा और पतला कर दें। इस तरह से उंगली से दबाते हुए बिल्कुल भी कचौड़ी फटेगी नहीं और एकदम फूली फूली बन करके तैयार होगी।
बीच में थोड़ा सा गड्ढा सा कर दें जिससे कि कचौड़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। हलवाई लोग भी ऐसे ही बनाते हैं, लेकिन हम यहाँ पर आटे के बना रहे हैं। आप ना खा करके नहीं बता सकते हैं कि आटे की बनी हुई है। और प्लीज़ एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। मैदे वाले तो आप हमेशा ही बनाते हैं, लेकिन आटे का भी आप एक बार ट्राई करके देखिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। इसी तरह से मैंने यहाँ पर चार पाँच कचौरियाँ यहाँ पर बना ली है स्टफिंग करते हुए। उसके सारी यहाँ पर जल्दी बन जाती, इतना भी टाइम नहीं लगता है इसे बनने में, लेकिन फ्राई होने में टाइम लगता है। तेल भी यहाँ पर गर्म हो गया था तो मैंने यहाँ पर छोटा सा एक मतलब टुकड़ा डाला है जिससे कि हम तेल का टेम्परेचर चेक करेंगे। तो जैसे कि जैसे कि आप डालें ना इसमें आटा, तो हल्का हल्का सा इसमें बुनबुनी सी आनी चाहिए, तो एकदम आटा परफेक्ट है, मतलब एकदम तेल परफेक्ट है। अब मैंने यहाँ पर अपनी कचौरियाँ डाल दी है। देखिए एकदम तेल ठंडी है, हल्की हल्की सी इसमें बुलबुले आ रहे हैं। बस इतना ही आपको गर्म रखना है तेल को, एकदम गर्म में मत डालिएगा, नहीं तो कचौड़ियाँ ना खस्ता नहीं बनेंगी। अब फ्लेम को आपको एकदम लो कर देना है और इसे धीरे धीरे तक आपको सीखने देना है। धीरे धीरे क्या होंगी ना कचौरियाँ जो नीचे बैठी थी ना वो ऊपर आ जाएंगी फूल करके। उसके बाद आप इसे पलटे आराम से और इसे एकदम धीमी धीमी आंच में सेकें। स्टार्टिंग में तो आपको एकदम धीमा ही सेकना पड़ेगा और एक बार सेकने में आपको अच्छे खासे टाइम लग जाएंगे, मतलब सात आठ मिनट लग जाएगा आपको एक बार सेकने में। आप ना एक ही बार में ना ज़्यादा कचौरियाँ डाल दें। मैंने तो पहले टाइम में सिर्फ चार ही डाले थे और कचौड़ियाँ हल्की सी क्रैक हो जाएंगी, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं फटेंगी। जब ये अच्छे से सुनहरी हो जाए ना तो आप इसे निकाल लीजिएगा। लास्ट में आप इसका थोड़ा सा फ्लेम तेज़ करके इसे हल्का सा लाल भी कर सकते हैं यहाँ पर। इसी तरह से मैंने यहाँ पर दूसरा बैच भी डाल दिया और दूसरी बैच वाली कचौरी और भी ज़्यादा फूली फूली बनी। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फूली फूली लग रही है यहाँ पर ये कचौरियाँ, एकदम गुब्बारे की तरह हो गई थी। आप इसे अलटते पलटते दोनों साइड अच्छे से सेक ले, एकदम अच्छा सा लाइट कलर आ जाएगा। उसके बाद आप इन कचौरियों को निकालें और एकदम अच्छे से ठंडा करें। एकदम कचौरियाँ क्रिस्पी रहेगी बहुत लंबे टाइम तक भी। देखिए कितनी ज़्यादा फूली फूली है। और ये तो मेरा एक फिंगर चला गया था तो ये नीचे घुस गई। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है। मैं आपको तोड़ करके दिखाती हूँ, आपको देख करके मालूम चल रहा होगा कि कचौड़ियाँ कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है। आटे की बनी हुई है तो आप आराम से ट्राई कीजिएगा। मार्केट का खाने से अच्छा है कि आप घर में इस तरह से बनाएं, बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और कैसी लगी वीडियो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। और जानते हैं अच्छी लगी हो ना तो मुझे कमेंट कीजिएगा, और अगर ट्राई करते हैं तो मुझे बताइएगा। कोई भी प्रॉब्लम होती है ना तो मुझे ज़रूर से कमेंट कीजिएगा। देखिए मैं यहाँ पर एक स्ट्रीट स्टाइल सर्व कर रही हूँ, तो मैंने एक छोटे से दोने में रखा है कचौरी को, अच्छे से क्रश कर दिया है और इसमें मैं आलू वाली चटनी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा इंस्टेंट चटनी है, ये भी अच्छी लगी होगी तो मुझे लाइक कीजिएगा। Bye bye.